दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Vivo V29। इसके अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलते हैं, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आपको सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे वॉलपेपर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको वॉलपेपर वगैरह लगाना चाहो यहाँ से लगा सकते हो। थीम्स का ऑप्शन मिल जाएगा, थीम वगैरह भी लगा सकते हो। यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है और इसको ऑन करने के बाद इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जो भी अपनी स्क्रीन पर क्लॉक वगैरह लगाना चाहो यहाँ से लगा सकते हो और जो भी नाम लिखना चाहो वो भी यहाँ से आप लिख सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे क्लॉक आपको देखने को मिल जाती है, तो जो भी आपको पसंद आए वो यहाँ से आप अप्लाई करके लगा सकते हो। और यहीं से बैक आने के बाद यहीं पर आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा यूआई कलर का, यानी आप जो भी आपके वाईफाई वगैरह इनका कलर चेंज करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो। जैसे या अभी यहाँ पे ये ब्लू कलर के अंदर है तो आप चाहते हो यहाँ पे ग्रीन कलर के अंदर करना है मुझे, तो यहाँ पे ये देख सकते हैं ग्रीन कलर के अंदर हो चुका है। तो जो भी आपको पसंद आए वो कलर आप यहाँ पे कर सकते हो। और यहीं पर ही आपको एक ऑप्शन और मिल जाएगा लॉक स्क्रीन सेटिंग, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर आपको add text on lock screen का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी आप अपने स्क्रीन पर जो भी नाम लिखना चाहो वो यहाँ से लिख सकते हो। मैं आपको एक बार लिख के भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ, यहाँ पे ये लिख दिया है मैंने और अब यहाँ पे बंद कर देता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे नाम आ रहा है, तो आप देख सकते हो इसको। तो दोस्तों अगले फीचर्स के लिए आपको क्या करना है, फिर से सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको डायनेमिक इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाए। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूँ फिंगरप्रिंट का, यानी आप जब भी फिंगरप्रिंट वगैरह लगाते हो तो कुछ इस तरीके से आता होगा आपकी स्क्रीन पर, तो इनको आप चेंज कर सकते हो, कुछ इस तरीके से कर सकते हो, यहाँ पर ये वाला भी कर सकते हो या ये वाला, तो जो भी आप रखना चाहो वो यहाँ से रख सकते हो। और यहाँ से बैक आने के बाद यहाँ पर भी एक ऑप्शन और मिल जाता है, फिंगरप्रिंट जब आप लगाते हो तो कुछ इस तरीके से आता होगा आपके यहाँ पे, तो इनको भी आप चेंज कर सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से या कुछ इस तरीके से, या फिर आप इस तरीके से भी कर सकते हो। तो जो भी आपको पसंद आए ना वो यहाँ से आप रख सकते हो। और यहीं पर आपको फेस का भी ऑप्शन मिल जाता है, यानी आप फेस आईडी लगाते हो तो कुछ इस तरीके से आता होगा, इसको भी आप चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से या फिर कुछ इस तरीके से। तो जो भी आपको पसंद आए ना वो यहाँ से अप्लाई करके आप लगा सकते हो। और यहीं पर आपको चार्जिंग एनिमेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आप चार्ज वगैरह लगाते हो तो कुछ इस तरीके से आता होगा, तो आप इनको भी चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से या कुछ इस तरीके से। तो जो भी आप रखना चाहो वो यहाँ से आप रख सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ, आप किसी के पास भी कॉल वगैरह करते हो तो अगले वाले को आप रिकॉर्डिंग करते हो तो अगले वाले को पता चल जाता है। तो इसके अंदर आपको गूगल डायलर नहीं मिलता है, आप आसानी से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर जाने के बाद ऐप्स के अंदर आना है। ऐप्स के अंदर आने के बाद नीचे यहाँ पर इनेबल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना और इसको ऑन कर लेना। मेरे पास अभी ये ऑन है, इसको आपको क्या करना है, ऑन करना है, सेट ओके पर क्लिक करना है। सेट now पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फ़ोन वाला है ना, इसको कर लेना है। अब आप जब भी किसी के पास कॉल करोगे उसकी रिकॉर्डिंग आराम से कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं अगला फीचर्स आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। नोटिफिकेशन हिस्ट्री पर क्लिक करके इसको ऑन कर लेना है। अब जब भी यहाँ पे आपको कोई भी नोटिफिकेशन आएगी उसकी हिस्ट्री यहाँ पर मौजूद रहेगी। अगर आप डिलीट भी कर देंगे तो यहाँ पर उसकी मौजूद रहेगी। चलिए दोस्तों मैं अगला फीचर्स आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पे स्क्रीन टाइम आउट का ऑप्शन मिलेगा, यानी आप अपनी स्क्रीन को कितनी देर तक ऑन रखना चाहते हो, यहाँ पे दस मिनट पाँच मिनट जितना भी रखना चाहो यहाँ से रख सकते हो।
और यहाँ पे फ़ोन स्टाइल का भी ऑप्शन मिल जाएगा, स्क्रीन कलर का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जो भी आप कलर करना चाहो यहाँ पे रख सकते हो, डिफ़ॉल्ट करना चाहो तो डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हो। और यहीं पर आपको स्टेटस बार का ऑप्शन मिल जाएगा। ये क्या है मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप अपने नेटवर्क की स्पीड देखना चाहते हो तो यहाँ से देख सकते हो, और बैटरी परसेंटेज शो कराना है तो यहाँ पर वो भी शो करा सकते हो। तो जो भी आप रखना चाहो यहाँ से रख सकते हो। नहीं फिर बैक आने के बाद आपको एक ऑप्शन और मिल जाता है अपनी स्क्रीन रिफ्रेश रेट। आपको पता होगा आपके मोबाइल की जो रिफ्रेश रेट है वो 120 है। आपको चलाने में मज़ा नहीं आ रहा तो आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है और यहाँ पर आने के बाद 120 एच कर लेना है। अब आपका जो मोबाइल है वो काफ़ी स्मूथ चल पाएगा। दोस्तों मैं अगला फीचर्स आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग के अंदर आना है। सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको digital wellbeing and parental control का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको बताएगा कि आप दिन में कितनी देर तक अपने मोबाइल को यूज़ करते हो, क्या क्या यूज़ करते हो। मैंने यहाँ पे बावन मिनट यूज़ किया है, चार नोटिफिकेशन आए, चालीस बार मैंने अपने मोबाइल को अनलॉक किया है। और यहाँ पर क्लिक करके आप ये भी देख सकते हो कि आप कौन कौन से ऐप यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे इकतालीस मिनट सिर्फ कैमरा यूज़ किया है, छः मिनट सेटिंग यूज़ करी है। सारी डिटेल यहाँ पर आपको मौजूद रहेगी, तो आप आकर भी देख सकते हो कि आप भी क्या क्या यूज़ करते हो। आज के लिए बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।